दोस्तों नमस्कार आप देख रहे हैं खेलड़ावा का यूटूब चैनल और मैहूंड अवीन चंद मनोज पत्ना फुटवाल संग के तत्वावधान में राजधानी के दो ग्राउंड पर खेली जा रही राजकुमार महासेट मेमोरियल पत्ना जिला सीनियर ड्विजन फुटवाल लिग में सनिवार को खेले गए मैचों में एक ग्राउंड पर देदना दन हुआ तो दूसरे ग्राउंड पर सूखा रहा जी एसी ग्राउंड पर जी एसी एपसी ने रैनवो एपसी को पांच सुन से हराया जबकि गांजी मैदान पर दाना पूर उनाइटेट बना मौरियान आर्सनल मुकाबला सुन सुन की बराबरी पर समाप्त हुआ जी एसी ग्राउंड पर खेले गए मैच का उदगाटन डाक्टर धर्मेंद्र कुमार ने खिलाडियों से परचय प्राप्त कर किया इस मौके पर पुर्व महापौर शाम बाबुराय पी एफे के कोसा जहस एलपी बर्मा पुर्व फुटवाल खिलारी मनोहर राय दीपक कुमार समेट कई गन्यमान व्यक्ति मौजूद थे अपने होम ग्राउन पर खेल रही जी एसी एफसी की टीम के खिलाडियों ने वेहतर खेल दिका कर अपने परसंसकों को मंत्र मुक्द कर दिया खेल के 19 मिनट में अफरीदी हाजरा ने गोल कर जी एसी को पहले हाफ में एक सुन की बढ़त दिला दी दूसरे हाफ में दोनों टीम के खिलाडी नए जोज के शाथ मैदान पर उत्रे दूसरे हाफ का खेल शुरू होते ही जी एसी के खिलाडियों ने रैनवो एफसी पर तावर तोल हमला शुरू कर दिया शैफुदिन बैदा ने 42 में संजीत मंडर ने 49 में और 33 में मिनट में दनादन गोल कर जी एसी को चार सुन की बढ़त दिला दी रैनवो एफसी की रच्छा पंक्ती ने जी एसी के अटैकरों को रोकने का पूरा परियास किया पर सफलता हाथ नहीं लगी खेल के 59 में मिनट में महाशीन तरफदार ने गोल कर जी एसी को पांस सुन की महत्पुन बढ़त दिला दी जो अंतक कायम रहा जी एसी के मुकेश कुमार को पीला कार्ट दिखाया गया मैच के रेपरी कैलास परसाद मनोज कुमार सुनिल कुमार और फजले अली थे दोस्तों आप समों को इस वीडियो का कंटेंड कैसा लगा अगर अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करेंगे सेर करेंगे खेल धावा चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेंगे बेल आइकन को दबाना न भूलेंगे खेल की खबरों के लिए आप खेल धाबा से जुड़े रहेंगे